पिया जी ने पूजन इनवित कीजिए, श्री राज श्यामा जी ने पूजन इनवित कीजिए। फिर फिर मूल स्वरूप चित में लीजिए। जो कोई वासना इन घर मूल स्वरूप से ना काढ़े नजर, ना ही कोई सुख इन समान। अंगना तो कोट बेर कुर्बान, अंगना तो कोट बेर कुर्बान। बोलो श्री बोलो श्री Satguru महाराज की जय।
बोलो श्री Prannath प्यारे की। प्रथम लागो दो चरण को, धनिये ना छुड़ायो खिन्न। लाख तली लालिड़िया, मेरे जीव के यही जीवन। इन पाँव तले पड़ी रहो, धनी नजर खोलो बातुन। पलना वालों निरखो नेत्रे, मेरे जीव के यही जीवन, मेरे जीव के यही जीवन। बोलो श्री Prannath प्यारे की। नाम लेत इन सर्व को, सुपन देह उड़ जाए। जो लो रूहना इश्क तोलो केहत बनाए, तोलो केहत बनाए। कोटान कोट बेर इन मुख पर।
आप अक्षरातीत धाम तनी श्री महामती जी के धाम हृदय से श्यामा जी का श्रृंगार का वर्णन कर रहे हैं। यह चौपाई है सागर ग्रंथ से श्यामा जी का पहला श्रृंगार। नाम लेत इन स्वरूप को सुपन देह उड़ जात, जोलो रूह ना इश्क तोलो कहत बनाए।
आज आप देख रहे हैं एक ही परमधाम के सुंदर साथ लड़ रहे हैं, किसके लिए? नाम के लिए। नाम की विवेचना आज की चर्चा का विषय है। वाणी कह रही है कि नाम ले तीन स्वरूप को सुपन देह उड़ जाए। देह के उड़ जाने का तात्पर्य क्या है? शरीर का समाप्त हो जाना। लेकिन आप तो लाखों जप करते हैं, निज नाम श्री कृष्ण जी, राज जी, राज जी, श्री जी साहब जी, आपका शरीर उड़ता क्यों नहीं है? प्रश्न यह है, नाम किसको कहते हैं? नाम का तात्पर्य होता है संबोधनात्मक शब्द, चाहे वो भावात्मक हो या ज्ञानात्मक हो या अनुभवात्मक। तीन प्रकार के शब्द होते हैं। वर्णात्मक, वर्ण जानते हैं, 36 व्यंजन और 16 स्वर मिलकर के 52 अक्षरों का समूह बनता है। 52 अक्षरों में जो कुछ लिखा जाता है वो क्षर ब्रह्मांड के अंदर की बात है। क्षर ब्रह्मांड में जो कुछ कहा जाता है मन और वाणी से कहा जाता है। Veda, उपनिषद, दर्शन सबका कहना है कि परमात्मा मन वाणी से परे है, तो मन वाणी के आधार पर किसी नाम की कल्पना कैसे की जा सकती है? लेकिन संसार चल रहा है मन और वाणी से, इसलिए बिना इसके नाम नहीं, इस नाम के कोई काम नहीं चलता। परम धाम में इस दुनिया का कोई नाम नहीं चलेगा। हमारे सामने एक बहुत बड़ी बात कही जाती है कि अक्षरातीत का मूल नाम क्या है? राज्य है या श्री कृष्ण जी है? क्योंकि इसी नाम के झगड़े में सुंदर साथ दो टुकड़ों में बट गया है। अपने भी लगता है कि ये पराये हो गए हैं, कोई किसी को देखना नहीं चाहता। परब्रह्म का जो नाम सबको शांति देने के लिए आया है, अब वही नाम झगड़े का कारण क्यों बन गया? वाणी तो कहती है, निज नाम सोई जाहिर हुआ जाकि सब दुनी राह देखत। तो क्या दुनिया ये प्रतीक्षा कर रही थी कि वह नाम आए जिसके झगड़े में सुंदर साथी लड़ पड़े, दुनिया को क्या शांति मिलेगी? निज नाम सोई जाहिर हुआ जाकि सब दुनी राह देखत, मुक्त देसी ब्रह्मांड को आए ब्रह्म आत्म सत्य। जो दूसरों को मुक्ति देने आए हैं वही खुद झगड़ रहे हैं, तो दूसरों को मुक्ति क्या देंगे? वो कौन सा नाम है जिस नाम को लेने मात्र से इस सपने का शरीर नहीं रहता? मैंने कहा शब्द की तीन अवस्थाएं हैं। वर्णात्मक, जो बावन अक्षरों में कहा जाए, स्वर और व्यंजन का जिसमें मेल होता है। दूसरा है ध्वन्यात्मक, जिसको राधा स्वामी मत में ध्यान के द्वारा पाँच शब्दों को सुना जाता है। अपने आप हो रहे होते हैं अपने अपने मंडल में। निरंजन, ओम, सोहम, शक्ति, रंग, ये इनको बोलना नहीं पड़ता, अपने आप होते रहते हैं। और तीसरा है अनुभवात्मक। न ये ध्वन्यात्मक है, न अनुभवात्मक है, न वर्णात्मक है, न किसी अक्षर में लिखा जा सकता है। उसको कहते हैं अनुभव, यानी शरीर से परे, मन से परे, बुद्धि से परे आप हो गए, उसमें जिस परब्रह्म के स्वरूप का अनुभव आपको होता है और आपकी चेतना उसको जिस तरह से पुकारेगी उसको अनुभवात्मक शब्द कहते हैं या परब्रह्म का नाम कहते हैं। हमारे साथ यही चीज़ चलती है। सारा संसार किससे चल रहा है? दिल और दिमाग से, यानी मस्तिष्क से और मन से। मन का तात्पर्य यहाँ हृदय से लिया जाएगा, जिसमें मन, चित्त, बुद्धि, अहंकार सब कुछ जुड़े हुए हैं। पहला जो नाम होता है ज्ञानात्मक। ज्ञानात्मक नाम किसको कहते हैं? आपकी बुद्धि ने परब्रह्म के गुणों का चिंतन किया और परब्रह्म के गुणों के आधार पर किसी भी भाषा में परब्रह्म के नाम मान लिया। जैसे कुरान में अल्लाह ताला के एक सौ नामों का वर्णन है। कुरान की टीका देखेंगे तो कुरान की टीकाओं के अंत में परब्रह्म के एक सौ नामों का वर्णन है। अल्लाह है, रहीम है, रहमान है, ऐसे ऐसे नाम बताए गए हैं। दयालु, कृपालु के आधार पर परब्रह्म के नामों की भावना की गई है। एक बार मलेशिया के मौलवी लोगों ने फतवा जारी कर दिया कि किसी भी गैर मुस्लिम को अल्लाह शब्द का अंग्रेजी में या किसी भाषा में अनुवाद करने का अधिकार नहीं है, क्योंकि यह पाक शब्द है। आप सोचिए कट्टरता, वो सारे पाप कर्म करें तो वो अल्लाह कहते हैं तो ठीक है। कोई क्रिश्चियन या Hindu उसका अंग्रेजी या हिंदी में अल्लाह का अनुवाद कर दे अरबी का, तो कहते हैं कि नहीं, ये नापाक हो गया। ये कितनी बड़ी भ्रांति है। साबुन का काम है मैल को धोना, और साबुन चिल्लाने लगे कि नहीं मैं अपवित्र हो जाऊंगा, तो उसको साबुन कहलाने का अधिकार नहीं है। Hindu भला कम क्यों रहे? उन्होंने भी तो अपने शूद्र भाइयों पर, स्त्रियों पर अत्याचार ढाया कि यदि शूद्र गायत्री मंत्र का उच्चारण कर ले तो उसके कान में शीशा पिघला कर डाल दो, और यदि स्त्री गायत्री मंत्र का उच्चारण करती है तो उसकी जीवा काट लो। ये शब्द किसके हैं? उन कट्टर पौराणिकों के, जिन्होंने Veda को आंखों से देखा तक नहीं।
संसार में जब सत्य का ह्रास होता है तो ऐसे भेद भाव की लकीरें खींच जाती हैं, अध्यात्म का वास्तविक स्वरूप दूर हो जाता है। हमारा समाज भी कुछ ऐसे ही संक्रमण से गुजर रहा है। वाणी कहती है, नाम लेत इन स्वरूप को सुपन देह उड़ जाए। पर ब्रह्म का नाम लेते ही ये सपने का संसार नहीं रहता। तो आप बताइए, आप 16 करोड़ जब तारतम महामंत्र का 2021 में जप करेंगे तो क्या होगा? तब तो आपको सवेरे सिखाया जाता है कि उठकर राजसमा राजसमा बोलो। वाणी कह रही थी कि शरीर रहेगा ही नहीं, वो कौन सा नाम है? शरीर के न रहने का तात्पर्य क्या है? आप परब्रह्म को तीन नामों से पुकारते हैं आप भी। एक है ज्ञानात्मक, जो ज्ञान की दृष्टि से है। आप व्याकरण के सूत्र लगाएँगे कि इस सूत्र से ये नाम परब्रह्म का सिद्ध होता है। जैसे राज शब्द बोलते हैं, आप कहेंगे एक मंत्र का उदाहरण देकर कि इंद्रो विश्वस्य राजत, जो सबको प्रकाशित करता है, जो प्रकाशमान है, सबसे परे है, प्रियतम है सबका, उसको क्या कहते हैं? राज। Prannath का अर्थ क्या होता है? जो हमारी आत्मा का प्रीतम है उसको कहते हैं Prannath. हर शब्द में विशेषता होती है। जैसे जो सार्थक शब्द है उनका कोई ना कोई अर्थ निकलेगा, जो निरर्थक शब्द है उसका कोई अर्थ नहीं निकलता, और जो सार्थक शब्द है उसमें कोई विशेषता होती है। बिना विशेषता के कोई भी शब्द निरर्थक माना जाता है और उसको शब्द की श्रेणी में नहीं लिया जाता। अक्षरों के मेल को शब्द कहते हैं, लेकिन यदि उसमें कोई सार्थक भाव निकलता है तभी उसको उपयोग में लाया जाता है। जैसे रावण शब्द है, अभी दशहरा बीता है ना, रावण का अर्थ क्या है? भयंकर रव करने वाला, क्रंदन करने वाला। पौराणिक मान्यता है कि रावण ने अपनी भुजाओं से कैलाश को उठा लिया। भगवान शिव ने अपने अंगूठे से कैलाश को दबा दिया तो रावण की भुजाएँ चरमरा उठी और वो चिल्लाने लगा कि भगवान क्षमा कर दो, इसलिए उसका नाम रावण पड़ा। शिव का भी नाम कल्याणकारी होने से उसका शिव है। इसी तरह से जब हम साहित्य में व्याकरण का प्रवेश करते हैं तो उस शब्द का व्याकरण के आधार पर अर्थ करते हैं। जैसे कृष्ण शब्द है, कृष्ण का अर्थ क्या होता है? आकर्षणशील या भौतिक विच्छेदक ब्रह्म को कृष्ण कहते हैं। आप तरह तरह के ग्रंथों के श्लोक देते हैं यह सिद्ध करने के लिए कि परब्रह्म का मूल नाम श्री कृष्ण है। जहां तक ज्ञान का धरातल चल रहा है, जहां तक आपकी बुद्धि दौड़ रही है, ये इस क्षर जगत के लिए है। वाणी कह रही है कि निज नाम सोई जाहिर हुआ जाकि सब दुनी राह देखत। तो ये शब्द तो पहले से भी था।
सृष्टि को बने हुए एक अरब छियानवे करोड़ आठ लाख तिरपन हज़ार एक सौ अठारह वर्ष हो रहे हैं। और तब से Veda की उत्पत्ति है। Veda में यह मंत्र लिखा हुआ है, कृष्णम नियानम हरिणे सुपर्णा अपोवसानाम दिवम उत्पतंत ते अवृतन सदनाद ऋतस्य आदित घृतेन पृथ्वी व्यदु। एक अरब छियानवे करोड़ से पहले से ये शब्द चला आ रहा है। तो क्या दुनिया इस नाम को नहीं जानती थी? क्या दुनिया राज नाम को नहीं जानती थी? इंद्रो विश्व से राजत पहले शब्द है, राज धातु से ये शब्द बना है तो राज शब्द भी पहले से था। अथर्ववेद का पूरा प्राण सूक्त है तो Prannath शब्द भी पहले था। ऐसा कौन शब्द है जो साहित्य में पहले नहीं था? प्रश्न यह है कि शब्द के ऊपर जो विवाद छिड़ा है, जैसे अभी किसी से कहिए तो एक विचारधारा चल पड़ी है कि यह ठीक है, परम धाम में हम अक्षरातीत को राज्य कहते हैं, लेकिन उनका मूल नाम श्री कृष्ण है। प्रश्न यह है कि नाम और मूल नाम में क्या अंतर है? शब्द तो शब्द है। हाँ, यदि श्री कृष्ण शब्द के बाद राज शब्द की उत्पत्ति हुई होती तो हम कह सकते हैं कि मूल नाम श्री कृष्ण है, असल नाम श्री कृष्ण है और ये बोलचाल का नाम जो है राज शब्द है। जैसे देखिए, इसमें भी व्याकरण का प्रवेश कराया जाता है। कृषि भूवाचक रहस्य निवृत्तिवाचक तो यो एक कृष्ण नाम सच्चिदानंद लक्षणम। यानी कृष्ण शब्द कैसे सिद्ध होता है, ये व्याकरण का सूत्र लगा दिया गया। तो मैं तो कहता हूं देवचंद्र शब्द का भी व्याकरण के आधार पर सिद्ध नाम अक्षरातीत ही सिद्ध होता है। देव का अर्थ क्या होता है? मोदयत आनंदयत सह देवा। जो आनंद स्वरूप है, दूसरों को आनंद कराने वाला है, उसको देव कहते हैं। चंद्र का अर्थ क्या होता है? जो आह्लाद कारक है, आनंद देने वाला है, उसको चंद्र कहते हैं। तो देवचंद्र का अर्थ सीधे श्यामा जी पर, राज्य पर घटता है। मिहिर का अर्थ होता है सूर्य, मिहिर राज, ये शरीर के नाम है। एक मंत्र है जो चारों Veda ओं में पाया जाता है। चित्रम देवानाम उत्तगात अनिकम चक्षु मित्रस्य वर्णस्य ग्ने अपराद्वा पृथ्वी अंतरिक्षम सूर्य आत्मा जगत अस्तुत। यह मंत्र चारों Veda ओं में मिलेगा। इस मंत्र में कहा गया है अपराद्वा पृथ्वी अंतरिक्षम सूर्य आत्मा जगत अस्तुत। सूर्य किसको कहते हैं? सबका, सबकी जो आत्मा है, सारे प्राणियों का जो आधार है, जो सबको प्रकाशित करने वाला है, उस परमात्मा को सूर्य कहा गया है। ये आकाश वाला सूर्य नहीं, आकाश में चमकने वाले चंद्रमा का कोई Veda में अस्तित्व नहीं है, ये तो जड़ पदार्थ है।
मिहिर का अर्थ भी सूर्य होता है और आप राज का अर्थ जानते ही हैं। यदि श्री कृष्ण शब्द को आप अक्षरातीत के लिए घटित करते हैं तो देवचंद्र और मिहिराज का भी अर्थ अक्षरातीत के लिए घटित आप कर सकते हैं। ये तो हो गई ज्ञान की दौड़, जिसमें बुद्धिवादी मस्तिष्क के द्वारा परमात्मा के नामों की कल्पना करते हैं और व्याकरण के बल पर विवाद का विषय बन जाता है कि नहीं, परमात्मा का यही नाम है, इस नाम के अलावा और सब नाम झूठे होते हैं। आप किसी भी वेदांत के विद्वान के पास जाएंगे तो कहेगा कि नहीं, आपके ये सारे नाम गौण हैं, मुख्य नाम क्या है? ओम। वो ओम की व्याख्या अलग तरीके से करेगा, व्याकरण के आधार पर करेगा, अवति ओम, जो सबका रक्षक है उसको ओम कहते हैं। फिर वो व्याख्या करेगा, स्थूल सूक्ष्म कारण से परे जो त्रिगुणातीत परमात्मा है उसको ओम कहते हैं। सबके व्याख्यान के अलग अलग ढंग है और सभी शब्द की सीमा में परमात्मा को बांधने का प्रयास करते हैं। पुराण संहिता क्या कहती है? बिंदुनादम कलातीतम ब्रह्म अक्षरम उदाहृतम। किसी भी बिंदु से, ध्वनि से, स्वर व्यंजन से रहित है वो परमात्मा। यदि स्वर भी लगा दिया, कोई अक्षर लगा दिया, तो परमात्मा का नाम नहीं है, क्योंकि परमात्मा का नाम वाणी से सर्वथा परे होता है। और हम झगड़ा कर रहे हैं कि परम धाम में राज्य का असली नाम श्री कृष्ण जी है, और इसके लिए समाज अपने ही परब्रह्म के आनंद रूप आत्माओं से लड़ने मरने को तैयार है। हम शत्रुता का भाव ले बैठे हैं, हम भूल बैठे हैं कि जिनसे हम घृणा करते हैं उनके हृदय में कौन बैठा है, जिसको हम अपना आराध्य मानते हैं। ये शब्द की लड़ाई न जाने कब तक चलेगी। खटुती का प्रसंग उठाइए, इंद्रावती जी की आत्मा कहती है कि राज्य, Satguru धनसिदेव चंद्र जी को संबोधित करते हुए इंद्रावती जी की आत्मा कहती है कि राज्य, आपने सबके गुणों की परख कर नाम लिखे रखे हैं, मैंने तो आपको पहचान लिया है, इसलिए मैं आपको जीत गई। जैसे आप परमधाम के वर्णन में एक नाम सुनते हैं लाटबाई, तो प्रश्न यह है, लाटबाई, इंद्रावती बाई, नौरंग बाई, गुणवंती बाई, बेन बाई, क्या क्या नाम है? जितने बाई शब्द हैं या तो गुजरात में नाम रखे जाते हैं या राजस्थान में। तब तो परमधाम में केवल गुजराती और राजस्थानी होंगे, उत्तर प्रदेश बिहार वालों का तो कहीं नाम भी नहीं आने वाला है। ये नाम इस दुनिया के हैं। परम धाम में इंद्रावती बाई नहीं है, परम धाम में नौरंग बाई नहीं है, लेकिन जिस दुनिया में हम रहते हैं उस दुनिया के भाव से कहा जा रहा है कि जाको नाम है नौरंग ताको निरत कहूँ क्यों कर। परम धाम में नौरंग बाई केवल समझने के लिए है। खेल में मेहंदी तोतला जुबा कजा ए ठौर, आगे तो नूर तजल्ला तहाँ जुबा बोल है। और इस दुनिया में कि अंग्रेजी, संस्कृत, गुजराती, मराठी कोई भी भाषा वहाँ नहीं है, क्योंकि ये क्षर जगत की भाषाएं हैं। बेहद को शब्द न पहुँचे तो क्यों पहुँचे दरबार, लुगा न पहुँचा रास लो इन पार के भी पार। जब इस क्षर जगत की कोई भी भाषा का शब्द बेहद में नहीं जा सकता, एक अक्षर भी नहीं जा सकता, तो बेहद से परे परम धाम में कहाँ से इस दुनिया के शब्द ले जाएंगे? वहाँ अष्टाध्यायी या कौमुदी का व्याकरण नहीं चलेगा कि इस सूत्र से आप सिद्ध कर देंगे कि देखो परम धाम में मूल नाम श्री कृष्ण जी है। जब ये बातें सुनने को मिलती है तो मुझे बहुत हंसी आती है कि आखिर हमारा समाज कहाँ चला गया है। जैसे शास्त्रार्थ में एक सूत्र और एक शब्द की मात्रा के नाम पर लड़ाइयाँ होती हैं, हमारे समाज में भी बहुत भयानक महाभारत छिड़ा हुआ है केवल नाम को लेकर। सागर की वाणी ये निर्णय कर रही है कि वो कौन सा नाम है। नाम लेत इन स्वरूप को सुपन देह उड़ जाए, जो लो रूह ना इश्क तो लो कहत बनाए। परब्रह्म का यदि वास्तविक नाम लिया जाए तो हमारा सपने का तन रहेगा ही नहीं। हमारी आत्मा में जब तक प्रेम नहीं है तब तक हम तरह तरह की बातें कर रहे हैं। ये चौपाई यही कर रही है, जो लो रूह ना इश्क तो लो कहत बनाए। पहला स्तर है हमारा बुद्धि का। जहाँ बुद्धि होती है वहाँ दिल काम नहीं करता, और जहाँ दिल काम करता है वहाँ बुद्धि काम नहीं करती। जब आप किसी के प्रेम में डूबे होते हैं तो बुद्धि की कोई बात अच्छी नहीं लगती है। ज्ञानी को प्रेम की बात अच्छी नहीं लगती है और प्रेमी को ज्ञान की बात अच्छी नहीं लगती। दर्दी दर्दा जान ही जानी जाने ज्ञान, राह दो जुदी पड़ी मिले न का सुतान। ज्ञानी अपने व्याकरण का सूत्र फिट करता है तो प्रेमी कहता है कि मुझे ये सब झिक झिक पसंद नहीं है। जो राज्य के प्रेम में डूबा है उसको आप अष्टाध्यायी के सूत्रों से सिद्ध कीजिए कि नहीं देखो मूल नाम श्री कृष्ण है, उस बेचारे को क्या लेना। Veda में हजारों शब्दों का प्रयोग हुआ है परब्रह्म के गुण कर्म स्वभाव के नाम पर। इसलिए Veda ने एक शब्द में कह दिया, एकम सद बहुधा विप्रावदंत यम मातृस्वानम आहु। एक ही ब्रह्म को पर ब्रह्म को गुण कर्म के स्वभाव पर अनेक नामों से संबोधित किया जाता है। लेकिन Veda उपनिषद दर्शन सबका एक सिद्धांत है कि जहाँ वाणी है, जहाँ बुद्धि है, जहाँ मन है, वहाँ परमात्मा नहीं है। शब्दातीत निध लाए शब्द में मिट्टियों सबन को अंधकार। जो परब्रह्म शब्द से परे है उसको शब्दों की परिधि में लाया गया हमारे भावों के अनुसार। प्रश्न यह है, यदि अक्षरातीत का मूल नाम श्री कृष्ण है तो वैकुंठ बिहारी का मूल नाम क्या है?
गोलोकवासी का मूल नाम क्या है? कहेंगे कि बैकुंठ बिहारी का भी मूल नाम श्री कृष्ण है, क्योंकि द्वारिकाधीश, मथुराधीश में भी तो बैकुंठ बिहारी ही थे, उनको भी तो श्री कृष्ण नाम से ही कहते हैं। हम कहते हैं कि गोलोक की शक्ति ने सात दिन गोकुल में, चार दिन मथुरा में लीला किया, उनको भी श्री कृष्ण कहते हैं। यदि मूल नाम श्री कृष्ण होता तो मथुराधीश का नाम, द्वारिकाधीश का नाम सबका बदल जाता। शरीर का नाम है यहाँ का, जो इस दुनिया में दिया गया। परम धाम शब्दातीत है, शब्दातीत परम धाम में कोई भी मूल नाम नहीं हो सकता। ये सामान्य सी समझने वाली बात है। पहले मैंने कहा पहला जो नाम होता है ज्ञानात्मक, ज्ञान के धरातल पर, जिसमें बुद्धि के द्वारा उस साहित्य की भाषा में वो शब्द को प्रस्तुत किया जाता है। दूसरा नाम है भावात्मक। भावात्मक यानी भावलीनता में आप राज्य के प्रेम में डूबे हुए हैं, शोभा श्रृंगार में डूबे हुए हैं, अब आप झिकझिक से परे हो गए। श्री जी का अर्थ क्या होता है? श्री जी का अर्थ होता है जिसकी अनंत महिमा हो उसको श्री जी कहते हैं। यजुर्वेद में जो पुरुष सूक्त आता है उसमें एक मंत्र आता है, श्री जाते लक्ष्मी ते। श्री यानी शोभा, जिस परमात्मा की अनंत शोभा है उसको श्री कहते हैं। अब उसमें जी लगा दिया तो श्री जी शब्द क्या हो गया? परब्रह्म के संबोधनात्मक नाम के रूप में प्रयोग होता है। असल अर्थ के बीच में हक का नाम आशिक। आशिक कोई नाम थोड़े है, कोई अपना नाम आशिक रख लेता है, लेकिन आशिक शब्द तो विशेषण है। आशिक मेरा नाम, आशिक मेरा नाम, रूहुल्लाह आशिक मेरा नाम, इश्क मेरा रूहन सो मेरा उम्मत मेरा राम। तो क्या निज नाम श्री आशिक जी हो सकता है? क्योंकि आशिक शब्द तो विशेषण है। नाम का अर्थ क्या? जिससे जिसको संबोधित किया जाए वह उसके लिए नाम होता है, चाहे वो साहित्यिक नाम हो, ज्ञान के आधार पर रखा गया हो, या भावात्मक नाम हो। भावात्मक नाम आप देखते हैं घर में बच्चे को किसी और नाम से पुकारा जाता है और लिखित में जब उसका एडमिशन कराया जाता है कक्ष इस विद्यालय में तो उसका नाम कुछ और होता है, वो वास्तविक होता है। माताएं बहनें भी अपने पति को कुछ और संबोधनात्मक शब्दों से प्रयोग करती हैं और उनका लिखित में नाम कुछ और होता है। तो यह धारणा चलती है कि राज्य जो हमारी आत्मा के प्रियतम हैं उनको असली नाम जो कृष्ण है उसको उच्चारित नहीं किया जाता, इसलिए तारतम मंत्र भी बोल करके नहीं पढ़ना चाहिए। ये विचारधारा हमारे समाज में चली आ रही है।
चारों वेद, चार उपवेद, छह अंग, छह उपांग, किसी भी ग्रंथ में नहीं लिखा है कि परमात्मा का नाम कान में कहना चाहिए या परमात्मा के नाम को बोलना नहीं चाहिए। परमात्मा का नाम तो सबको पवित्र करने वाला है। जहाँ परमात्मा के नाम का उच्चारण होता है वहाँ का आभा मंडल पवित्र हो जाता है। लेकिन जब आप ध्यान की गहराइयों में जा रहे हैं, ध्यान करने बैठेंगे तो वो शब्द की परिधि से परे हो जाता है। यदि आप बोलते रहेंगे तो क्या होगा? आपका मन चंचल हो जाएगा। चार तरह की वाणी होती है, परा, पसंत, मध्यमा और बैखरी। जो मेरे मुख से आवाज़ निकल रही है ये बैखरी। परा जो मूलाधार में, हृदय में पसंत, कंठ में वही मध्यमा, मुख वैखरी अंत। जो हृदय में शब्द आता है परा से, मूलाधार से, उसको कहते हैं पसंत, जिसको योगी जान लेते हैं। यानी आपके मन में जो बात है उसको योगी जान लेता है कि आप अपने मन में क्या सोच रहे हैं। कंठ में कोई कोई जान पाता है और जो मुख से आ जाती है वो तो सुनने में सबको पता चल जाता है। तीन तरह के जप होते हैं, वाचिक, मानसिक और उपांश। वाचिक उसको जप कहते हैं जिसको बोला जाता है, मानसिक जप जो मन में होता है, और उपांश जिसको कहते हैं होठों में बुदबुदाकर। तीन प्रकार के जप से परमात्मा के जप का विधान है। लेकिन ये सब कुछ कहाँ तक चलता है? माया के अंदर। इसका संबंध प्रकृति से है, आपकी आत्मा से इसका वास्तविक संबंध नहीं है। शरीर से, मन बुद्धि के आधार पर ये सारी भक्ति हो रही है। हमारे सामने प्रश्न है कि वह कौन सा नाम है जिसको लेते ही ये शरीर छूट जाता है, और वही हमारी आत्मा का प्राणेश्वर है, वही वास्तविक नाम है। मैंने दो प्रकार के नाम बताए। एक नाम ज्ञानात्मक। ज्ञानात्मक में भी दो नाम आएंगे, दो तरह के भेद होते हैं। एक शरीर परक नाम जो शरीरों के आधार पर रखे जाते हैं। यदि ग्यारह साल बावन दिन लीला वाले स्वरूप में राज्य का आवेश नहीं आता, अक्षर की आत्मा नहीं आती, तब भी उसका नाम श्री कृष्ण रखा जाना था। और उस नाम से पहले न जाने कितनों ने अपना नाम श्री कृष्ण रखा होगा। Prannath शब्द का हम प्रयोग करते हैं, Prannath शब्द भी तो न जाने कितनों ने प्रयोग किया होगा। जैन मत में महावीर स्वामी को श्री जी कहा जाता है, कहीं कहीं हनुमान जी को भी श्री जी कहा जाता है। हम गाते हैं आओ जी वाला मारे घेर, उत्तर भारत में बालाजी हनुमान जी को भी कहा जाता है, तो क्या हम हनुमान जी को पुकारते हैं क्या? वाला का अर्थ प्रीतम होता है। हमारी आत्मा के प्रीतम हनुमान जी नहीं, अक्षरातीत हैं, इसलिए हम गाते हैं कि आओ जी वाला मारे घेर। लेकिन यदि शब्दों की हम कट्टरता प्रयोग कर लेंगे कि इस शब्द का यही अर्थ है, तो हम मूल लक्ष्य से भटक जाएंगे। हमें लक्ष्य देखना होगा कि हमारी आत्मा का प्रीतम कौन है।
लेकिन मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप श्री जी शब्द की महिमा न समझिए। अक्षरातीत ने ब्रज और रास में श्री कृष्ण जी के तन में लीला की, इसमें कोई भी संशय नहीं है। ग्यारह साल बावन दिन तक उसी राज्य ने लीला की जो मूल मिला में विराजमान है, अक्षर की आत्मा पर अपना आवेश डाला और लीला की। ये तीन ब्रह्मांड हुए जो अब ऐसे हुए न होसी कब, इन तीनों में ब्रह्मलीला भई, ब्रज रास और जाग कही। ब्रज में भी लीला करने वाले अक्षरातीत, रास में भी लीला करने वाले अक्षरातीत और जागनी में भी लीला करने वाले वही अक्षरातीत हैं। शरीर बदलते गए, नाम बदलता गया। ब्रज रास में श्री कृष्ण नाम लिया, जागनी में मिहराज के अंदर विराजमान होकर भावात्मक नाम चला। शरीर का नाम है मिहिर राज, शरीर का नाम है देवचंद्र। उसमें कौन विराजमान हुआ? Prannath. Prannath कौन? मांगा किया राधाबाई का, पर ब्याहे नहीं श्री Prannath. श्री कृष्ण के तन में श्री कृष्ण तन शरीर का नाम है। जैसे मिहिराज तन शरीर का नाम है, देवचंद्र तन शरीर का नाम है, उसी तरह से श्री कृष्ण जी का भी शरीर का नाम है। उसमें आत्मा के प्रीतम ने प्रवेश किया और लीला की, तो हम क्या कहेंगे? मांगा किया राधा बाई का, पर ब्याहे नहीं श्री Prannath. श्री Prannath हमारी आत्मा का जो प्रीतम है, उसने श्री कृष्ण जी के तन में लीला की। अब राज शब्द सुनिए। लक्ष्मी जी कहती हैं, लक्ष्मी जी कहे सुनो मेरे राज, मेरे आत्म अंग उपजत है राज। लक्ष्मी जी अपने प्रियतम को राज कहती हैं। राज का अर्थ हम क्या मान लेते हैं? जो सर्वत्र प्रकाशमान हो, आत्मा का प्रियतम हो, उसको राज कहते हैं। तो लक्ष्मी जी भी अपने प्रियतम को राज कहती हैं, अपने प्रियतम को सीता जी भी अपने प्रियतम को Prannath कहती हैं। तो ये जो भी शब्द हैं लक्ष्य को केंद्रित करके संबोधित किए गए हैं। जैसे जीव सृष्टि अपने प्रियतम विष्णु को Prannath कहेगी, ईश्वरीय सृष्टि अक्षर ब्रह्म को Prannath कहेगी। कबीर पंथ में एक चौपाई कही जाती है, मेरी तो दुविधा गई मैं तो भया स्नात, मुझको तो Satguru मिले Prannath के नाथ। अब Prannath का भी Prannath कौन होगा? सारे ब्रह्मांड का सृष्टि का Prannath कौन है? अक्षर ब्रह्म। और अक्षर के Prannath कौन है? अक्षरातीत श्री राज्य। इसलिए यदि आपने एक खूंटा गाड़ लिया कि नहीं इसके आगे कुछ नहीं सोचना है, बस यही है, तो वहां से विवाद खड़ा हो जाता है। ज्ञान एक सागर है। ज्ञान रूपी सागर में प्रवेश करने से पहले हमें निष्पक्षता के आसन पर बैठना पड़ेगा, अंतरात्मा की पुकार को सुनना पड़ेगा। यदि हम अपना हृदय संकुचितता से घिर गए, घिरा दिया अपने को, तो वहीं से विवाद शुरू हो जाते हैं। और यदि हमने अंतरात्मा की पुकार को सुनने का प्रयास किया कि वास्तविक सत्य क्या है, तो समाज में सत्य का प्रकाश होता है।
अब जो तीसरा नाम है, मैंने जो पहला नाम कहा ज्ञानात्मक, दूसरा नाम भावात्मक, जिसमें भावपरक, जैसे राज, Prannath या श्री जी शब्द भावपरक है। श्री जी का मैंने अर्थ बताया, जिसकी अनंत महिमा हो। अकबर का अर्थ क्या होता है? जो सबसे महान होता है उसको कहते हैं अकबर। अल्लाह अकबर यानी अल्लाह सबसे महान है। पर ब्रह्म को अल्लाह कहिए, अकबर कहिए, रहीम कहिए, रहमान कहिए, अरबी भाषा के ये शब्द हैं, लेकिन उसको संस्कृत में बोलिए तो महान कहिए, दयालु कहिए, कृपालु कहिए, क्या अंतर पड़ता है? लेकिन मुसलमान कट्टरता में कह देते हैं कि नहीं, Hindu को अल्लाह का उच्चारण करने का अधिकार नहीं है क्योंकि ये नापाक हो जाएगा। ये क्या है? संकुचितता की देन है। हम भी कहते हैं कि निज नाम श्री कृष्ण जी जो हमारा मूल मंत्र है उसको कान में कहिए, कोई सुन लेगा तो उसकी शक्ति कम हो जाएगी। आप बताइए, सागर से कितना पानी बाल्टी का आप निकालिए, सागर में क्या जल कम होता है? सागर क्या, कुएं में से बाल्टी से बाल्टी पानी खींचते रहिए, पानी कम नहीं होता। तो अक्षरातीत तो अनंत महिमा वाले हैं, उनका नाम लेने से तो कभी भी मंत्र की शक्ति कम नहीं होती। और मंत्र किसको कहते हैं? मननात् मंत्र, जिसका मनन किया जाए वो मंत्र है। ये कोई तांत्रिक मंत्र नहीं है कि इसको छिपा करके रखना है, ये तो ज्ञान का आधार है। श्री देवचंद जी को राजी ने दर्शन दिया, एक चौपाई उनके धाम हृदय में विराजमान होकर कही, और तब से उसको मंगलाचरण के रूप में हर ग्रंथ के प्रारंभ में लिखा जाता है। जब श्री महामती जी के धाम हृदय में राज्य विराजमान होते हैं, दीप बंदर में जयराम कंसारा को समझाने के लिए जाते हैं, वहाँ चार चौपाइयाँ उतर, उतरती हैं। श्री देवचंद जी सत्य छे सदा सतसुखना दातार। जब प्रकट वाणी का अवतरण होता है तो छठवीं चौपाई जुड़ जाती है, जब येसु कंग में आवही तब छूट जाए विकार। तो इन छह चौपाइयों में बताया गया है कि परमात्मा कौन है, कहाँ है, कैसा है, निराकार के पार थे, तीन पार के पार। और हमारे जीवन का उद्देश्य क्या है? जब येसु खंग में आवी तब छूट जाए विकार। हम तारतम-वाणी का चिंतन करें, उस चिंतन को आत्मसात करें, आचरण में लाएं, परब्रह्म से प्रेम करें, उनको अपने धाम हृदय में बसाएं, ताकि हमारी आत्मा जागृत हो। इन छह चौपाइयों का यही भाव है। लेकिन यह कह लें कि इसको बोल करके सुनाएंगे तो बहुत बड़ा पाप लग जाएगा। ऐसा चारों Veda, छह शास्त्र में, किसी भी उपनिषद में कहीं नहीं लिखा है, न कहीं वाणी में लिखा है कि इसको कान में फूंक मारिए। अब प्रश्न है कि तारतम्य ज्ञान जो सारे ब्रह्मांड को पवित्र करने वाला है, चरण रज ब्रह्मसृष्टि की खोज थके त्रैगुण, कई विध करी तपस्या यु कहवत Veda वचन। भागवत में एक प्रसंग आता है कि ब्रह्मा जी कहते हैं कि हे प्रभु, श्री कृष्ण से कि यदि मैं पशु पक्षी में भी और तो और किसी वृक्षों में भी मेरा जन्म हो जाए तो आपके प्रेमियों की चरण धूली मेरे ऊपर पड़ जाएगी तो मैं पवित्र हो जाऊँगा। यह कथन है। कहने का से क्या है? गोपियों के तनु में परम धाम की आत्माएँ हैं, उनकी चरण धूलि के लिए ब्रह्मा जी भी तरसते हैं। और यदि वो ब्रह्मसृष्टियाँ इस जागनी लीला में एक शब्द के नाम पर लड़ाइयाँ करें तो ब्रह्मा जी भी तो हंसते होंगे कि इनकी चरण धूलि लेकर मैं क्या करूँगा, ये तो एक शब्द की व्याख्या नहीं जानती हैं, ये आपस में लड़ मरती हैं। श्री जी वाले श्री कृष्ण जी का नाम सुनना पसंद नहीं करते और श्री कृष्ण जी वाले श्री जी का नाम सुनना पसंद नहीं करते। एक ही अक्षरातीत के दोनों नाम हैं, अंतर केवल इतना ही है, एक शरीर का नाम है, एक भाव का नाम है। लेकिन वास्तविक नाम क्या है, ये ध्यान में रखना चाहिए कि जागनी लीला में जो स्वरूप लीला कर रहा है उसी को संबोधित करना हमारी पहली प्राथमिकता है। जैसे आप देखते हैं, कल मैं कोई कपड़ा और पहना था, उसको धो दिया गया होगा, आज मैं कपड़ा और पहना हूँ। कल भी आप मेरी चर्चा सुन रहे थे, आज भी सुन रहे थे। आप मेरे कपड़े को देख करके कहें कि नहीं, उस कपड़े वाले को ही हमें चाहिए, वो कपड़ा चाहिए। आपको कपड़ा चाहिए या कपड़े वाला चाहिए? प्रश्न यह है। आपका संबंध तो राज्य से है, राज्य ने मिराज का तन धारण किया है या श्री कृष्ण का तन धारण किया है, इससे मुद्दा नहीं। लेकिन जागनी ब्रह्मांड में जो स्वरूप लीला कर रहा है उससे मुख फेर लेना, उसको संत बनाना, कवि बनाना, आचार्य बनाना, महापुरुष बनाना कितना बड़ा गुनाह लगता है। हम उस नाम की माला जप रहे हैं जिस पर दुनिया टिकी हुई है। हम भी बल्लभाचार्य मत का अनुसरण कर रहे हैं, निम्बार्क मत का अनुसरण कर रहे हैं। हम यह भूल जाते हैं कि महामती जी के धाम हृदय में स्वयं अक्षरातीत विराजमान हुए हैं। आप पहचान कराई अपनी, लई अपने पास जगाई जी, बड़ी बड़ाई दई आप थे, लई इंद्रावती कंठ लगाई जी। बड़ी बड़ाई दई आप थे। परम धाम में राज्य सर्वशक्तिमान है, लेकिन एक चीज नहीं है, सर्वशक्तिमानता पर भी कहीं एक अंकुश लग जाता है। वो चाहे कि जिब्रील और इसराफील को परम धाम में बुला लें, संभव नहीं। अक्षर को केवल एक बार बुलाया, जब उनकी आत्मा अरब में आती है, मेराज होता है, अक्षर की आत्मा में अपना इश्क देते हैं, अपना स्वरूप बनाकर तब मूल मिलावे में बुलाया, केवल नब्बे हजार हरूफ बातों को सुनाने के लिए। लेकिन प्रतिदिन की लीला में अक्षर ब्रह्म चांदनी चौक में से प्रणाम करते हैं, ये बात आपको अच्छी तरह से मालूम है।
लेकिन महामती जी के धाम हृदय में सभी विराजमान है, पांचों। राज्य भी विराजमान है, श्यामा जी भी विराजमान है, अक्षर की आत्मा भी विराजमान है, जिब्रील भी विराजमान है और इसराफील भी विराजमान है। असंभव को भी संभव कर दिया। महामती जी का दिल कितना छोटा है, उस छोटे से धाम हृदय में सारा परम धाम बसा दिया। सतस्वरूप से जब्राइल इसराफील को भी बुला लिया, अक्षर धाम से अक्षर ब्रह्म को भी बुला लिया और स्वयं युगल स्वरूप विराजमान हो गए। इससे बड़ी शोभा और क्या हो सकती है। और इस स्वरूप से यदि हम मुंह फेरते हैं कि नहीं, हमें Prannath जी को नहीं मानना है, श्री जी को नहीं मानना है। श्री जी कौन? जिसकी अनंत शोभा है, उसी को तो श्री जी कहते हैं। वही आकर्षित करता है तो हम उसको कृष्ण कहते हैं, वही हमारी आत्मा का प्रीतम है तो Prannath कहते हैं। अब जो ये दोनों अवस्थाएं हैं, किस अवस्था की है? जैसे आप जागृत हैं किस आधार पर? मन और बुद्धि के धरातल पर। मैं आपको बोलूं कि आप सो रहे हैं कि जग रहे हैं, तो आप क्या उत्तर देंगे? कि यदि हम सो रहे होते तो चर्चा कहाँ से सुन रहे होते। लेकिन यदि मैं पूछूं क्या आपकी आत्मा जागृत है, तो आप चुप्पी लगा जाएंगे। क्योंकि यदि आपकी आत्मा जागृत है तो आपको परम धाम दिखना चाहिए। आपको बिना वाणी पढ़े राज्य के नख से सिख तक के श्रृंगार का वर्णन कर देना चाहिए। आप जो राज्य श्यामा जी का वर्णन करते हो तो चौपाइयाँ बोल कर करते हैं। बिना चौपाई पढ़े हुए आप बताइए कि राज्य का मुखारविंद कैसा है, तब तो माना जाए कि आपने सचमुच राज्य को देखा है। लेकिन जब वो अवस्था हो जाएगी तो आपकी आंखें खुली नहीं रहेगी, आपकी वाणी नहीं चलेगी। उस अवस्था में जो नाम आता है उसको कहते हैं अनुभवात्मक नाम, ज्ञानात्मक नाम, भावात्मक नाम और अनुभवात्मक नाम। अनुभवात्मक नाम कई स्तर होंगे हैं उसमें भी। जैसे आपने जहाँ तक बुद्धि की दौड़ लगाई, चितवनी में आप प्रारंभिक अवस्था में बैठेंगे, जिसकी अवस्था निज नाम श्री कृष्ण जी पर है वो निज नाम श्री कृष्ण जी कहेगा, जिसकी अवस्था निज नाम श्री जी साहब पर है वो निज नाम श्री जी साहब कहेगा। ये किस लिए? कि आपका मन संसार से हटकर राज्य में केंद्रित हो जाए, बस इतनी उपयोगिता है। यह मत सोचिए कि आप एक करोड़ जप कर लेंगे तो आपके सामने राज्य प्रत्यक्ष हो जाएंगे। राज्य प्रत्यक्ष तब होंगे जब आप शरीर से, मन से, बुद्धि से परे होकर आप अपनी आत्मा के धाम हृदय में विरह और प्रेम का रस बहाएंगे, तब आपके हृदय में धनी की शोभा दृष्टिगोचर होगी। उसके पहले नहीं। आप एक करोड़ नहीं, एक अरब भी जप कर लीजिए तो जब तक हृदय में प्रेम की धारा नहीं बहेगी, विरह की अग्नि से आपके विकार भस्मीभूत नहीं होंगे, तब तक आपके हृदय में प्रीतम का सिंहासन सज नहीं सकता। तभी तो कहा है, अर्श तुम्हारा मेरा दिल है, इत आए करो आराम, सेज बिछाई रुच रुच के यही तुम्हारा विश्राम। जब विरह के आंसू बहते हैं उस समय शब्द की भाषा समाप्त होने लगती है। जब विरह के आँसू सूख जाते हैं, उस समय मस्तिष्क भी समाप्त हो जाता है। जब तक मस्तिष्क की दौड़ है, जब तक प्रेम नहीं आया है, मोमिन तब लग बंदगी जोलो नहीं इश्क इश्क आए पीछे या असिक जाने या मासो। जब तक हृदय में प्रेम की रसधारा नहीं बहती, तब तक बुद्धि दौड़ लगाती रहती है। वो शब्दों के जाल गढ़ कर कर तरह तरह की स्तुतियाँ किया करती है। लेकिन जब प्रेम का रस बहता है, शरीर भी स्थिर हो जाता है, मन बुद्धि भी शांत हो जाते हैं, अंतरात्मा से पुकार निकलती है। जब भावलीनता में होते हैं तो सारे शब्द समाप्त, श्री कृष्ण जी भी समाप्त, श्री जी शब्द भी समाप्त, राज शब्द भी समाप्त। अंत में क्या होता है? आप शब्द आ जाता है, एक संबोधन है प्रेम का। धीरे धीरे आप भी समाप्त हो जाता है, फिर तू तुम हो जाता है। तुम तुम्हारे गुण न छोड़े, मैं तो करी बड़ी दुष्टाई, मैं तो कर्म किए अति नीचे, पर तुम ही राख्या मूल संगाई। तुम कब कहेंगे? जब बहुत अपनापन होता है तो तुम कहा जाता है। धीरे धीरे एक ऐसी अवस्था आ जाएगी जिसमें तुम भी समाप्त हो जाएगा, केवल तू रह जाएगा। तू का अर्थ अनुवाद दुनिया की किसी भी भाषा में नहीं हो सकता। तू कब कहा जाएगा? जहाँ कोई औपचारिकता न हो। औपचारिकता आप समझते हैं, इस संसार में पुरुष शरीर से शक्तिशाली है तो अपने को बड़ा मानेगा ही, यह संभव नहीं है कि पुरुष नीचे बैठे और उसकी धर्मपत्नी सिंहासन पर बैठा है। पुरुष पत्नी के पांव नहीं छू सकता, पत्नी को ही पुरुष के पतिदेव कहकर पांव छूना पड़ता है, क्योंकि संसार की मर्यादा है। पुरुष कहेगा कि मैं कमा कर लाता हूँ, मैं बड़ा हूँ। और यदि किसी ने ऐसा कर लिया, किसी को पता चल गया तो समाज से बहिष्कृत हो जाएगा कि यह व्यक्ति तो जोरू का गुलाम है, अपनी पत्नी के पैर छूता है। ये संसार की मर्यादाएं बनी हैं और इस मर्यादा को हमने रास में भी प्रयोग किया है। श्यामा जी के पैरों से इंद्रावती निकल जाती है और राज्य से कहती कि आपकी शक्ति हो तो निकल करके दिखाइए। राज्य ठिठक जाते हैं, राज्य श्यामा जी के पैरों से कैसे निकल सकते हैं? परम धाम में ऐसा नहीं होता। परम धाम में जो श्यामा जी हैं वही राज्य हैं। अंतरपट खोल देखिए, दो आवत एक नजर। इसलिए ये प्रसंग चल रहा है, श्यामा जी के श्रृंगार का वर्णन चल रहा है। आगे की जो चौपाई है, इस नाम लेत इन स्वरूप को सुपन देह उड़ जात, जो लो रूह ना इश्क तोलो कहत बनाए। उसका चरण, उसके पहले चरण से सुनिए जो पढ़ा गया है। श्रृंगार का वर्णन हो रहा है मुखारविंद का। आपकी आत्मा श्यामा जी के मुखारविंद को देख रही है, राज्य के मुखारविंद को देख रही है, तो क्या आपकी बुद्धि काम करेगी कि उसमें श्री कृष्ण जी या राज्य या Prannath या श्री जी शब्द का प्रयोग करें? क्योंकि आपकी आत्मा तो बुद्धि से पहले परे हो चुकी है। शब्द की परिधि तो यहाँ तक है जहाँ तक आपकी बुद्धि की दौड़ चल रही है, जहाँ बुद्धि ने काम करना शुरू कर दिया। यतो वाचो निवर्तन्ते अप्राप्य मनसा सा बुद्धि न विचेषते आहुतम परमाम गतिम। परम गति किसको कहते हैं? जिसमें बुद्धि कोई भी कार्य नहीं कर सकती। हम बुद्धि की दौड़ के कारण ही सारे झगड़े पैदा कर रहे हैं। वो चौपाई सुनिए,
कोटान कोट बेर इन मुख पर।
क्या कह रहे हैं? कोटान कोट इन मुख पर निरख निरख बल जाऊं। राज्य का श्यामा जी का मुखारविंद जब दिख रहा है तो ऐसा कौन सा पत्थर हृदय होगा जो उसमें निज नाम श्री कृष्ण जी का जप करने बैठ जाएगा या निज नाम श्री जी साहब जी का जप करने बैठ गया? जपी तपी बहुत हैं, लेकिन जब से तब से तो वो मिलता नहीं, वो तो प्रेम से प्राप्त होता है। जप क्या है? एक प्रारंभिक अवस्था है। मुझे बहुत हंसी आती है। हाँ, जप किसको करवाइए? छोटे बच्चों को याद करवाइए। मैं तो तारतम का जप इसलिए करता हूँ कि तारतम देते समय कहीं तारतम न भूल जाऊँ, क्योंकि कई बार मेरे मन में कोई बात चल रही होती है तो डर लगता है यदि तारतम देते समय भूल गया तो बदनामी हो जाएगी, इसलिए मुझे जप करना पड़ता है। आप बताइए, रसखान जो श्री कृष्ण के प्रेम में पागल है, कितने मंत्रों का प्रतिदिन जाप करता होगा? कृष्ण के भक्तों ने जो मंत्र बनाया है श्री कृष्ण, श्री कृष्णा शरणम मम, इसका अर्थ जानते हैं क्या होता है? श्री कृष्ण मेरी शरण में है। बनाने वाले को संस्कृत का कोई ज्ञान नहीं था, उसको बनाना चाहिए था श्री कृष्ण शरणागतो हम, श्री कृष्ण, श्री कृष्ण की शरण में मैं हूँ, न कि श्री कृष्ण मेरी शरण में है। यही नकल मारी रामानंदियों ने, उन्होंने मंत्र बनाया श्री राम शरणम मम। हम क्यों पीछे रहे? हमारे समाज के विद्वानों ने भी मंत्र बना दिया श्री राजा शरणम मम। एक ने गलती दोहराई, आज तक हजार साल से वही गलती दोहराई जा रही है। हम राज्य की शरण में हैं कि राज्य हमारी शरण में है? इसलिए मंत्र की किस लिए किया जाता है? तत् जपः तदर्थ भावनम।
अर्थ की भावना से उसका जप करते हैं तो लाभ प्राप्त होता है, और वह होता है केवल मन को एकाग्र करने से। यदि आप ये सोचिए कि मंत्र के जप मात्र से आपको परम धाम दिख जाएगा, तो फिर चितवनी का उद्देश्य क्या है? फिर क्यों श्री जी सवेरे भी चितवनी कराते हैं, रात को भी चितवनी कराते हैं? हाँ, छोटे बच्चों के लिए तारतम का जप अनिवार्य है, क्योंकि बच्चों का मन चंचल होता है। एक दस साल के बच्चे को कहिए कि तू परम धाम में ध्यान लगाओ, तो बेचारा क्या ध्यान लगाएगा? उसके लिए जप है। जप से उसका मन शांत होगा धीरे धीरे, और जो ज्ञान वृद्ध हैं, वयोवृद्ध हैं, उनके लिए ये आवश्यक होता है अपने मन को शांत रखें, सात्विक आहार करें, शरीर को बिना हिले डुले बैठाएं, और जप भी करें तारतम का एक बार दो बार, तो जीभ नहीं हिले, होठ नहीं हिले, हृदय से आवाज़ निकले, ताकि हमारा मन राज्य के प्रेम में डूब जाए। यदि आप जप नहीं करेंगे तो एक नुकसान यह होगा कि आप में विचारों का प्रवाह बना रहेगा। जल्दी जल्दी जप करेंगे तो क्या होगा, आपके मन में चंचलता बढ़ेगी। इसलिए ज़रूरी नहीं है कि 108 बार जप कीजिए, आप दो बार जप कीजिए, लेकिन ऐसा लगे कि हमारा प्रीतम हमारे हृदय में बसता है, हमारी जीवा भी नहीं हिल रही है, होठ भी नहीं हिल रहे हैं। हृदय मंदिर में प्रीतम की भावना करके इस तरह से अंतरात्मा से पुकार लगाइए जिसमें कोई शब्द का बंधन न हो। अभी आपने ये जो पंक्तियाँ सुनी, मेरे राज रसिक मेरे श्याम श्यामा कब आओगे कब आओगे, मेरे प्राण वल्लभ मेरे प्राण प्रीतम कब आओगे कब आओगे, ये पुकार कब की है? ये चितवनी की है। चितवनी में बैठने बैठकर जब विरह के भाव में आप डूबेंगे तो इस तरह के पुकार करें, इस तरह की पुकार करेंगे, उसमें कोई ज्ञान का बंधन नहीं होगा। जहाँ ज्ञान का बंधन आ जाता है वहाँ से भाव समाप्त होने लगता है। हाँ, ज्ञान सत्य को दर्शाता है, लेकिन जब सत्य को आपने जान लिया तो उसको पाने के लिए विरह और प्रेम का रस बहाना पड़ेगा। और जब विरह और प्रेम के भाव में आप सत्य रज तम से परे त्रिगुणातीत अवस्था में आ गए तो वहाँ दुनिया का कोई भी नाम नहीं चलेगा। वहाँ जब आपकी आत्मा राज्य को देख रही है तो उसमें तो कोई बुद्धि काम ही नहीं करेगी। अंतर्दृष्टि देख रही है कि यह मेरा कौन है, प्राणेश्वर है। उसमें प्राणेश्वर शब्द भी नहीं लिखेगा, हृदय से आवाज उठेगी। आप सोचिए, परम धाम में लीला तो होती होगी। इश्क रब्द हुआ तो आखिर राज्य ने किस भाषा में बात की? सबके मन में प्रश्न खड़ा होता होगा। हिंदी भाषा में बात की, गुजराती कहेंगे गुजराती भाषा में बात की, पंजाबी कहेंगे पंजाबी भाषा में बात की। कोई मुस्लिम होगा तो कहेगा कि नहीं, ये तो काफिरों की भाषा है, हमारी अरबी भाषा में बात की। सब अपनी भाषा को महत्व दे रहे हैं, लेकिन वाणी कहती है आगे तो नूर तजल्ला तहाँ जुबां बोल है और। आत्मा की क्षर जगत की कोई भाषा नहीं होती।
जब आ, जब सूर्य उगता है तो सारे संसार पर उसका प्रकाश पड़ता है। पाकिस्तान में भी वही चमकेगा, अमेरिका में भी वही चमकेगा, चाइना और जापान में भी वही चमकेगा। जो सबका प्रियतम है वो सभी भाषाओं को जानता है। उसको किसी भाषा के बंधन में, किसी वेशभूषा के बंधन में, किसी स्थान और वर्ग विशेष के बंधन में नहीं बांधा जा सकता। इसलिए जब आप चितवनी में बैठेंगे, शुरू में आप अपनी आस्था के अनुसार निज नाम श्री कृष्ण जी कहिए, निज नाम श्री जी साहब कहिए, आपकी आस्था पर है। लेकिन हंसी होगी निज नाम श्री कृष्ण जी पर, क्योंकि आपने ब्रज वाले नाम को तो महत्व दे दिया, शरीर वाले नाम को महत्व दे दिया, जागनी वाले स्वरूप को महत्व नहीं दिया। क्योंकि जागनी में जो पांचों शक्तियों के साथ जो स्वरूप लीला कर रहा है, उस स्वरूप को आपने संत, महापुरुष, कवि और आचार्य कह दिया कि श्री जी कौन है? संत हैं, महापुरुष हैं, कवि हैं और आचार्य हैं। और हमारे श्री कृष्ण जी कौन है? अक्षरातीत है। ये तो आपने पक्षपातपूर्ण व्यवहार किया। जागनी लीला जाग पहचान पीवसो जान बिलसे करतार। ब्रज लीला लीला रास माहे हम खेले जान के जार। जागनी लीला जाग पहचान पीसो जान बिलसे करतार। ब्रज रास में जो लीला हुई, निद्रा में लीला हुई, अर्ध जागृति में लीला हुई। लेकिन इस जागनी ब्रह्मांड में जब हमें पता चल गया है कि हमें जगाने के लिए कौन आया है, वही अक्षरातीत। तुम ही उतारे अर्श से इत तुम ही क्यों मिलाप, तुम ही दही सुध अर्श की जो अर्श में हुआ। जो मूल स्वरूप अक्षरातीत है मूल मिलावे में, वही Prannath के रूप में, श्री जी साहब के रूप में जागनी ब्रह्मांड में लीला कर रहा है। कोई दूजा मरद न कहाँ ही एक मेहती पाक पूरन खेल सी रास मिल जागनी छत्तीस हजार सैयद। Shri Prannath जी के सिवाय कोई दूसरा अक्षरातीत इस जागनी ब्रह्मांड में नहीं हो सकता। देवचंद जी के तन से लीला हुई, लेकिन उस तन से जागनी की शोभा नहीं लिखी थी। जागनी की शोभा महामती जी को के स्वरूप को मिलती है और इंद्रावती जी के धाम हृदय में अक्षरातीत ने विराजमान होकर सारी शोभा दी। नाम श्रृंगार शोभा सारी मैं भेख तुम्हारे लिए। अपना नाम, अपना श्रृंगार, अपनी शोभा सारी महामती जी के धाम हृदय में बैठा दी। और सबने उनको क्या माना? यही अक्षरातीत हैं, यही है धनिधाम। पूर्ण ब्रह्म सच्चिदानंद जिस स्वरूप को माना उसको संत कवि महापुरुष आचार्य नहीं कहा जा सकता। लेकिन आप चितवनी के रूप में यदि आप चलते हैं तो अक्षरातीत तो सबके हैं। निज नाम श्री कृष्ण जी कहने वाली आत्मा को भी राज्य मिल जाएंगे। हाँ, परम धाम में उसकी हंसी अवश्य होगी कि तुमने जागनी वाले स्वरूप से पीठ फेर लिया और ब्रज के नाम की माला रटती रही। लेकिन जिन्होंने चितवनी में अपने को डुबो दिया, मुझे लगता है कि राज्य उनको विवादों से अलग कर देंगे, क्योंकि उनको लगेगा कि मूल मिलावे में हमारा ही प्रियतम तो है जो ब्रजरास में श्री कृष्ण तन नाम धारण करता है। जागनी ब्रह्मांड में मिहराज के तन में Prannath कहलाता है, धामधनी कहलाता है, श्री जी कहलाता है, बालाजी कहलाता है। और जब हम उस स्वरूप में डूब जाएंगे, नाम लेत इन स्वरूप को सुपन देह उड़ जाए। सुपने का तन उड़ जाने का तात्पर्य शरीर रहेगा ही नहीं, बुद्धि रहेगी ही नहीं। जब तक बुद्धि से आप जप करते हैं तब तक परम धाम नजर नहीं आना है। ये उस अवस्था का वर्णन है। कोट बेर इन मुख पर निरख निरख बल जाऊं। मैं इंद्रावती की आत्मा श्यामा जी के इस मुखारविंद पर, राज्य के मुखारविंद पर एक बार नहीं करोड़ों बार बलिहारी जाती हूँ। आप सोचिए, उस समय की याद कीजिए जब आप शरीर से परे हो गए, मन बुद्धि से परे हो गए, आपकी आत्मा युगल स्वरूप के मुखारविंद को देख रही है। भौहें कैसी हैं, होठ कैसे हैं, माथा कैसा है, मुस्कुराते हुए मुख के दांत कैसे दिख रहे हैं, ठुड्डी कैसी दिख रही है, दोनों गाल कैसे दिख रहे हैं, कान कैसे दिख रहे हैं। जब ये दर्शन हो रहा होगा तो उस समय निज नाम श्री कृष्ण जी का जप करेंगे आप या निज नाम श्री जी साहब की जप करेंगे? क्या आपकी बुद्धि में सामर्थ्य रहेगी कि जप वहाँ चल सकेगा? जहाँ जप है वो तो प्राइमरी की कक्षा है। मैं ये नहीं कहता कि आप जप करना बंद कर दीजिए, बच्चों से कराइए, आप भी कीजिए, लेकिन धीरे धीरे कीजिए कि आपके हृदय में प्रेम पैदा हो। कर्मकांड का आधार लेकर जप करने से कोई फायदा नहीं है। हाँ, प्रेम का आधार लेकर अपने प्राणेश्वर को पुकारिए, जो आपका राज रसिक है, जो श्याम श्यामा है, जो प्राण वल्लभ है, जो प्राण प्रीतम है, जो प्राणेश्वर है, प्राणेश है, प्राण जीवन है, Prannath है। जब आप भावात वर्णात्मक ज्ञानात्मक से ऊपर उठकर भावात्मक में जाएंगे, भावात्मक से भी परे होकर आत्मपरक नाम में जाएंगे। आत्मपरक नाम क्या होता है? जैसे कि उसको नाम नहीं कर सकते लेकिन संबोधन किया जाता है। जैसे अभी शब्द के आधार पर जो चल रहे थे नाम, जो आपने चौपाई सुनी, निज नाम सोई जाहिर हुआ, जाकी सब दुनी राह देखत, मुक्त देसी ब्रह्मांड को आए ब्रह्म आत्म सत। एक पक्ष कहता है कि निज नाम श्री जी से सारा ब्रह्मांड अखंड होगा। एक पक्ष कहता है कि नहीं, वो शरीर परक नाम है, निज नाम श्री जी साहब से सारा ब्रह्मांड अखंड होगा। वाणी कहती है, दुनी नाम सुनत नरक छूटत, इनो पे तो असल नाम, दिल भी यहाँ के अर्ज कहिया या की साहिदी अल्लाह कलाम। जिनके हृदय में जिनका प्राणेश्वर बस गया है वो शब्द की परिधि से परे हो गए हैं। लेकिन जो ऐतिहासिक तथ्य है, जो घटनापरक तथ्य है, उसको नकारा नहीं जा सकता। वह इसलिए कि श्री कृष्ण के तन में भी उसी अक्षरातीत ने लीला की, मिहराज के तन में उसी अक्षरातीत ने लीला की है, और लेकिन जब अभी लीला चल रही है तो उस लीला करने वाले स्वरूप को हमें प्राथमिकता देनी होगी कि वही हमारा प्राणवल्लभ है, प्राण जीवन है, प्राण प्रीतम है, Prannath है, और उसको जागने ब्रह्मांड की सारी शोभा दी गई है। मैं सारे देश से सब सुंदर साथ से यही आग्रह करूँगा कि विवादों की अग्नि से अपने को बचाएं। यदि आपने घृणा की आग में अपने को जला लिया तो परिणाम क्या होगा? आपके अंदर बैठी हुई घृणा आपको चितवनी में कभी नहीं लगने देगी। यदि सुंदर साथ जागने वाले स्वरूप को यथार्थ रूप में नहीं स्वीकारेंगे तो पाती में लिखा है युगलदास जी को, युगलदास जी ने जो पाती लिखी है, जो Satguru धनिदेव चंद जी ने मिहराज को पत्र में लिखा था कि मिहराज तूने सारी दुनिया पूर्ण ब्रह्म सच्चिदानंद अक्षरातीत की के स्वरूप में मानेगी, जो तुम्हारे स्वरूप पर ईमान लाएगा उसको एक की बंदगी का हजार गुना फल मिलेगा, और जो इस स्वरूप की निंदा करेगा उसको क्या दंड मिलेगा। आप स्वयं युगलदास जी की पाती पढ़ लीजिएगा। वाणी क्या कहती है? इन मोती का मोल कहियो न जाए, ना किन्हू कानो सुनाए, सोई जले जो मोल करे और सुनने वाला भी जल वले। Prannath जी की महिमा के लिए दुनिया में कोई शब्द नहीं है। इसको यदि कोई सीमित करता है तो छत्रसाल जी क्या कहते हैं? श्री ठकुरानी जी संगले पधारे मेरे घर, धनी बिना तुम्हें और देखे सो नहीं मिसल मात पर। यदि आपको अक्षरातीत के सिवाय किसी अन्य रूप में कोई देखता है तो मैं उसको परम धाम की ब्रह्मात्मा ही नहीं मानता। इसलिए बीतक के इस कथन को अंगीकार करके उन सुंदर साथ को ये अपराध अपने ऊपर नहीं लेना चाहिए जो श्री Prannath जी को संत, कवि, महापुरुष, आचार्य या देवचंद जी का शिष्य कहते हुए नहीं थका करते हैं। हमें शब्दों की परिधि से अपने को अलग करके वाणी के इस कथन को अंगीकार करना चाहिए कि जब चितवनी में जिस आत्मा को पर, पर, परब्रह्म के स्वरूप का अनुभव होता है उसको दुनिया के शब्दों में व्यक्त करना संभव नहीं है, और उसी के लिए कहा जाता है नाम लेत इन स्वरूप को सुपन देह उड़ जाए। सभी नामों से परे वो आप में बदलेगा तो तुम में बदलेगा, फिर तू में आ जाएगा, और तू से भी जब मारिफत में प्रवेश करेगा तो रह जाएगा कुछ नहीं, उसमें वो भी शब्द समाप्त हो जाएगा। अनंत प्रेम, अनंत आनंद, अनंत सौंदर्य, अनंत लीला, अनंत एकत्व, अब उसमें व्यक्त करने की कोई भी सामर्थ्य नहीं रह जाएगी। उससे परे की कोई अवस्था, कोई स्थिति नहीं होती है। वह मार्फत की स्थिति होती है जिसमें आत्मा ही परब्रह्म हो जाती है। परम धाम की आत्मा अपने को अक्षरातीत प्राणेश्वर के रूप में देखने लगती है, और इसी को समझाने के लिए माया का सारा खेल बनाया गया था। अब मेरा समय पूरा होता है। चुपाई दूर है।
अपनी रूह अर्श की पाओ, कोटान कोट बेर इन मुख पर, निरख निरख बलि जाओ। ये सुख कहूँ मैं तिन आगे, अपनी रूह अर्श की पाओ, अपनी रूह अर्श की पाओ। बोलो श्री Prannath प्यारे की, श्री धाम के धनी की, श्री Satguru महाराज की।